हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आपके साथ अनुज मौर्या। इस वीडियो में बात करने वाले हैं poem टू की central Idea. पिछले वीडियो में मैंने आपको poem 1 ए फोटोग्राफ की central Idea बता दी, अच्छे से समझ गए वहां पर। तो आज हम यहाँ पर हमारा टॉपिक है जो सेकंड poem हमारी सॉरी थर्ड poem है, यहाँ पर the voice of the rain, जो हमारी यहाँ पर class 11 की the voice of the rain. चूँकि मैं यहाँ पर आपको मेन मेन central Idea जो एग्जाम में जिनके आने के बहुत ज़्यादा chances होते हैं उन्हीं को मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पर ये आज हमारा है the voice of the rain. ये poem हमारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे central Idea तो आनी आनी ही है, चाहे आप वार्षिक एग्जामिनेशन में ले लें, चाहे हाफ ईयरली के या ईयरली के, तो ये दोनों में इसका आना तो तय है इस central Idea का। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट central Idea है, तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। चलिए वीडियो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ से है poem टू की central Idea, यहाँ से मैंने लिखा हुआ है। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया central Idea किस प्रकार लिखते हैं, उसे शुरू में थोड़ा अच्छा आकर्षक लिखेंगे ताकि वो जो एग्जामिनर आपको चेक करे वो अच्छे से देखे कि हाँ लगे उसे कि बंदे में दम है, लिख सकता है अच्छे से, तो आपको अच्छा नंबर भी वहाँ से मिल सकता है। तो यहाँ पर फिलहाल देखते हैं, it is a nature poem celebrating the coming of the rain. यह एक प्राकृतिक कविता है जो सेलिब्रेटिंग मतलब उत्सव मनाना, the coming of the rain जो वर्षा के आने का उत्सव मना रही है। The poet asks the soft falling shower who who it was the voice of the rain described its own cycle of life. तो कह रहा है कि the poet, जो हमारा पोएट है, इसके जो पोएट हैं हमारे वाल्ट व्हिटमैन, वो बता रहे हैं यहाँ पर कि the poet जो वाल्ट व्हिटमैन है वो बता रहे हैं, आस्क, आस्क माने कह रहे हैं, the soft falling मतलब सॉफ्ट मतलब जो हमारी सॉफ्ट नर्म नर्म बूंदे आ रही हैं, ऑफ the rain वर्षा की, डिस्क्राइब डिस्क्राइब्स वे वर्णन कर रही हैं, its own cycle of life अपने जीवन के चरणों का। तो कह रहे हैं कि जो वर्षा की बौछार आ रही है, वो वर्षा की अच्छी अच्छी बूंदें, वे यहाँ पर अपने डिस्क्राइब्ड इट्स ओन साइकिल अपने स्वयं की जी अपने स्वयं के चरणों का उच्चारण कर रही हैं। It rises out of the land and the seas, वे कह रहे हैं कि वे वे धरती के समुद्रों से उठती हैं। It rises मतलब राइजेस मतलब उगना भी होता है राइज मतलब, लेकिन यहाँ पर इसका तात्पर्य है उठने से, जैसे वर्षा समुद्रों से उठती है तो वही यहाँ पर बताया गया। It rises out of the land and the seas, out of the land धरती के समुद्रों से उठती है। It goes upward to the sky और उठकर अपवर्ड ऊपर की ओर, टू the sky आसमान में जाती है, आकाश में जाती है। It undergoes a change completely, और वहाँ पर जा कर के चेंज कम्प्लीटली पूरी तरह से परिवर्तित हो जाती है। Then it falls down on the earth, और वहाँ से वो धरती पर फिर से गिरती है। Thus it's given back life to its own origin, तो वो आकर फिर से इसी विश्व में वर्षा करती है, स्वयं को यहाँ पर अपने जीवन को फिर से यहीं से यहाँ से जाती है और यहीं पर आती है। तो in the last two tries a parallel is drawn between the rain and the music. तो यहाँ पर टू ट्राइज, यहाँ पर वो प्रयत्न कर रही है, ए पैरेलल, पैरेलल मतलब समांतर, इज ड्राउन बिटवीन, बिटवीन मतलब दो के लिए, तो the rain and the music, the rain वर्षा और संगीत के बीच यहाँ पर समांतर, समांतरता दर्शाई गई, समानता दर्शाई गई, यहाँ पर ये कह सकते हैं समानता दर्शाई गई। और ये हो गई हमारी यहाँ पर central Idea. तो यहाँ पर मैंने आपको poem 2 की central Idea, यहाँ फिलहाल मैंने यहाँ पर central Idea आपको poem जो हमारी दूसरी पोए, तीसरी poem की है the voice of the rain, उसका हमने यहाँ पर बता दिया है। तो अच्छे से समझ गए, इसे आप लिख भी सकते हैं और इसे अच्छे से याद कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट poem है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और पिछली central Idea जो है मैंने उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।